Hello everyone, welcome to my piece of gardening and vlog channel. दोस्तों, मैंने एग्लोनिमास के काफ़ी सारे वैरायटीज़ कलेक्ट किया हूँ, लेकिन आज मैं सिर्फ एक ही वैरायटीज़ के बारे में शेयर करूँगी और वो है ये प्लांट। क्योंकि दोस्तों, आज से 10 महीने पहले मैं नर्सरी से दो पत्ता वाला एक छोटा सा कटिंग खरीद के लाई थी और आज देखिए कितना घना बुशी हेल्दी हो गया है। तो किस तरह से मैं इसका केयर लिया हूँ, किस तरह का potting mixture, watering, sunlight, fertiliser, everything in details इस वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe my channel. ये एक बहुत ही खूबसूरत पेरेनियल इंडोर प्लांट है। देखने में ये जितना ही खूबसूरत है उतना ही एक बहुत अच्छा एयर प्यूरीफायर प्लांट भी है। आप इसको जहाँ भी रखेंगे उस जगह को इनहेंस कर देते हैं। इसका लीव्स इतना खूबसूरत है कि फूलों की कमी पूरा कर देते हैं। काफ़ी सारे रंग बिरंगों में हर एक लीव्स बहुत ही खूबसूरत है और काफ़ी दिनों तक हर एक लीव्स लास्टिंग करते हैं। और हाँ, ये थोड़ा कॉस्टली प्लांट है, तो अगर आप ये प्लांट रखना चाहते हैं, आपका गार्डनिंग में शामिल करना चाहते हैं, तो मेरी तरह छोटा-छोटा इसका कटिंग नर्सरी से ख़रीद करके इस तरह से ग्रो पॉट में लगा सकते हैं। गूगल से मैंने पता कर लिया, इसका नाम है ट्राई कलर Agloneema. दोस्तों, एग्लोनिमास का काफ़ी सारे वैरायटीज़ होते हैं और अलग-अलग वैरायटीज़ का अलग-अलग लीफ साइज़ होते हैं। जैसे कि lipstick aglaonema, snow white aglaonema का लीफ साइज़ थोड़ा छोटा होते हैं, लेकिन उस हिसाब से इसका लीफ साइज़ काफ़ी बड़ा है। और ये सब देखिए न्यूली ग्रो हुआ लीव्स है और लीव्स कितने शाइनी लीव्स है ना। ये देखिए बिल्कुल भी न्यूली ग्रो हुआ लीव्स इस तरह से वाइट होके निकलते हैं और फिर धीरे धीरे हल्का सा इस तरह से पिंकिश कलर होते हैं, फिर बाद में थोड़ा सा डार्क कलर में हो जाते हैं। तो चलिए अभी बात करते हैं इसका क्या टिप्स का। तो सबसे पहले बात करते हैं वाटरिंग का। तो इस तरह से देखिए, आप वाटरिंग करें ना करें, मिस्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से आप मिस्टिंग करेंगे तो आपको पता भी चलेगा कि लीव्स के नीचे कहाँ कैसे मिलीबग छुपा हुआ है। तो देखिए इस तरह से चेक करने से मुझे दो जगह मिलीबग दिख गई। तो इस तरह से मिस्टिंग करने से आपका भी मन ज़रूर करेगा चेक करने के लिए। पहले मैं सोचती थी कि Agloneema plant में मिलीबग नहीं लगते हैं, लेकिन इससे पहले मेरी और भी एक प्लांट में मैं देखा था, तो तब से मैं चेक करते रहती हूँ।
और अभी देखिए ये है सॉइल मिक्सर। सॉइल मिक्सर बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। ये देखिए पॉटिंग मिक्सर में मैंने लीफ मोल, वर्मी कंपोस्ट, ये सफ़ेद सफ़ेद जो दिख रही है ये पार्लाइट है, कंस्ट्रक्शन वाला मोटा सेंट और गार्डनिंग सॉइल, थोड़ा सा बोन मिल और फंगिसाइड पाउडर भी मिक्स किया हूँ। लेकिन दोस्तों बारिश के दिनों आप रिपोर्टिंग करने से ना उसमें बो, बोन मिल बिल्कुल भी मिक्स ना करें, क्योंकि उसमें फंगस लगने का चांसेस रहते हैं। विदाउट बोन मिल आप रिपोर्टिंग कर सकते हैं। मेरे ख्याल से कोकोपीट भी मिक्स ना करें, क्योंकि कोकोपीट पानी को होल्ड करके रखते हैं और धीरे धीरे इसका रूट सिस्टम को डैमेज कर देते हैं। कोकोपीट में लगाने से रूट्स किस तरह से सड़ जाते हैं उसके ऊपर एक मैं वीडियो तैयार कर रही हूँ, बाद में उसको शेयर करूँगी। और ग्रो पॉट के बारे में इसीलिए बोला हूँ कि उसमें काफ़ी सारे ड्रेनेज होल रहता है, तो पानी देने के साथ साथ अच्छा से पानी ड्रेन हो जाते हैं। एग्लोनिमास को मॉइस्ट रहना पसंद है, मिस्टिंग करना पसंद है, लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं। इसीलिए इसका जो पॉटिंग मिक्सर है बिल्कुल लूज रखा करे और ड्रेनेज होल काफ़ी सारे होना चाहिए पॉट्स में, ताकि पानी आप देने के साथ साथ निकल जाए। अभी बात करते हैं लोकेशन की, तो इसको आउटडोर इंडोर दोनों जगह रख सकते हैं, लेकिन इसके लिए जो सनलाइट है वो बिल्कुल सनी हुई हल्का सा रोशनी पड़ना चाहिए, इस तरह का जगह चूज़ करना चाहिए, चाहे अंदर हो या फिर बालकनी में बाहर हो, डायरेक्ट सनलाइट कभी भी ना लगना चाहिए। मेरी प्लांट देखिए दोस्तों, एक भी लीव्स में इसका कोई भी बर्न नहीं हुआ है, क्योंकि मैं ऐसे ही जगह में रखी हूँ जहाँ दिन भर हल्का सा सनी हुई रोशनी इसको मिलते रहे। और हाँ, इंदौर में रखने से भी इसका आसपास उजाला होना चाहिए, बिल्कुल डार्क एरिया में मत रखा करें। दोस्तों फर्टिलाइज़र बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दिया कीजिए कि बहुत सेंसिटिव प्लांट है। Vermi compost, N P K nineteen nineteen, seaweed extra, ये सब फर्टिलाइज़र आप मंथली एक बार दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र का ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी लिमिटेड सॉइल और लिमिटेड स्पेस की वजह से फर्टिलाइज़र तो देना ही पड़ता है प्लांट की ग्रोथ के लिए। सिर्फ विंटर की दो महीना जनवरी फरवरी में फर्टिलाइज़र मत दिया करें। दोस्तों पहले मैं भी ये तीन फर्टिलाइज़र दिया करती थी, लेकिन इस बार इसका ग्रोइंग पीरियड में ऑर्गेनिक डीएपी दिया था मैं, जिसका फुल फॉर्म है डाई एमोनियम फॉस्फेट, जो कि इसका रूट्स को मजबूत बना देते हैं। जब प्लांट्स का रूट्स मजबूत होते हैं तो प्लांट्स ऑटोमेटिकली हेल्दी हो जाते हैं। तो आप भी चाहे तो ये फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है तो प्लांट्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। प्रोपोगेशन इसका बहुत ही इजीली कटिंग से कर सकते हैं, आप चाहे पानी में भी कर सकते हैं या फिर मिट्टी में भी कर सकते हैं।
इसके साथ मेरी जितना एक्सपीरियंस हुआ है पूरा डिटेल शेयर किया आपके साथ। होप करती हूँ वीडियो अच्छा लगा। Thank you so much for watching my video.